हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Samsung Galaxy A15 phone में आप लोग Bluetooth कीप स्टॉपिंग problem को कैसे सॉल्व कर सकते हो। अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A15 phone है और इस फ़ोन में जो है आपको Bluetooth कीप स्टॉपिंग problem देखने को मिल रहा है, जब भी आप लोग यहाँ पर Bluetooth को ऑन कर रहे हो, यहाँ पर बार बार एक नोटिफिकेशन आ रहेगा इसकी Bluetooth कीप स्टॉप, या कनेक्ट करने के बाद ये नोटिफिकेशन आ रहेगा आप लोग Bluetooth को पेयर कर रहे हो किसी भी डिवाइस के साथ, तो पेयर करने के बाद Bluetooth कीप स्टॉपिंग का एक बार बार ऑप्शन आ रहा है और Bluetooth जो है वो स्टॉप हो जा रहा है, बार बार पेयर भी नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। तो कैसे आप लोग इस Bluetooth कीप स्टॉपिंग problem को सॉल्व करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Bluetooth कीप स्टॉपिंग problem को सॉल्व करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने इस फ़ोन के सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आपको यहाँ पर से थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करते ही आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जनरल मैनेजमेंट का, तो इस जनरल मैनेजमेंट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर से आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा रीसेट का, तो इस रीसेट पे क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा reset WiFi mobile and Bluetooth settings का, तो इस reset WiFi and Bluetooth settings के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। रीसेट सेटिंग्स का ऑप्शन होगा, रीसेट सेटिंग्स पे क्लिक करेंगे और क्लिक करते ही आपका जो Bluetooth का सेटिंग्स होगा वो रीसेट हो जाएगा और आपका Bluetooth कीप स्टॉपिंग problem भी सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी सॉल्व नहीं हो रहा है तो आप लोग अपने फ़ोन को जो है एक बार फैक्ट्री रीसेट कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Samsung Galaxy A15 phone में आप लोग Bluetooth कीप स्टॉपिंग problem को सॉल्व कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।